नमस्कार, peptech टाइम मध्य प्रदेश समाचार देख रहे हैं आप और मैं हूं अंकुर यादव। इस वक्त की बड़ी खबर कटनी जिले से, जहां लोकायुक्त पुलिस ने दो लोगों को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। पकड़े गए लोगों में एक सरपंच और एक रोजगार सहायक है। ये दोनों प्रधानमंत्री आवास योजना के माध्यम से एक आवेदक से आवास दिलाने के एवज में दस हजार रुपए की रिश्वत ले रहे थे, जब इन्हें लोकायुक्त पुलिस ने पकड़ा। क्या है पूरा मामला, देखिए इस रिपोर्ट में। कटनी जिले की बहोरीबंद तहसील के अंतर्गत ग्राम पंचायत कोडिया के एक रोजगार सहायक और सरपंच को लोकायुक्त की टीम ने दस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया है। उस्ताद कुशवाहा पिता रामजी कुशवाहा की शिकायत पर लोकायुक्त की टीम के द्वारा ये कार्रवाई की गई है। इस कार्रवाई के दौरान रोजगार सहायक अजय कुमार चक्रवर्ती और सरपंच भरत कुमार गुप्ता को पकड़ा गया है। आरोप है कि उक्त दोनों के द्वारा उस्ताद कुशवाहा से आवास के नाम पर दस हजार रुपए की रिश्वत मांगी गई थी। लोकायुक्त के ट्रैप दल में निरीक्षक घनश्याम मर्सकोले, कमल सिंह उइके, भूपेंद्र दीवान, आरक्षक दिनेश दुबे, अमित मंडल, विजय सिंह बिष्ट और जीत सिंह ने जाल बिछाकर इन दोनों रिश्वतखोरों को पकड़ लिया। पकड़ने के दौरान दस हजार रुपए की राशि भी बरामद की गई और रिश्वत के इस मामले में अब आगे की कार्रवाई शुरू की गई है।
ने ग्राम पंचायत कौड़िया के सचिव, सहायक, रोजगार सहायक और सरपंच के खिलाफ शिकायत की थी कि प्रधानमंत्री आवास योजना में वो उनसे पैसे की डिमांड कर रहे हैं दस हज़ार रुपये की। उसी की शिकायत पर आज कार्रवाई की गई है और रोजगार सहायक को अजय चतुर चक्रवर्ती को रंगे हाथों ट्रैप किया गया है। तो कार्रवाई में मैं निरीक्षक घनश्याम सिंह मस्कोले, कमल सिंह और भूपेंद्र सिंह और हमारा सभी ट्रैप दल के साथ में कार्रवाई की गई है।
इस रिपोर्ट में इतना ही। Peptech टाइम मध्य प्रदेश समाचार पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।